नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं CAPITAL TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। पीएम मोदी ने किया KalkiDhamMandir का शिलान्यास। कार्यक्रम में देश भर के साधु संत हुए शामिल। विपक्ष पर जमकर बरसे, कहा अच्छे काम लोग मेरे लिए ही छोड़ गए। ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी का भी पीएम ने किया उद्घाटन। Kamal Nath BJP में नहीं होंगे शामिल, अपनी पार्टी बनाने का कर सकते हैं ऐलान। कई नेताओं के संपर्क में Kamal Nath कर सकते हैं बड़ा खेल। ईडी के छठे समन पर भी पेश नहीं हुए अरविंद केजरीवाल। समन को फिर बताया गैर कानूनी। आम आदमी पार्टी बोली कोर्ट के फैसले का इंतजार करे जांच एजेंसी। Sandeshkhali मामले पर एसआईटी गठित करने की याचिका सुप्रीम कोर्ट से खारिज। सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट जाने की दी सलाह, कहा अगर जरूरत पड़ी तो बनाएंगे स्पेशल बेंच। Chandigarh Mayor चुनाव में सुप्रीम कोर्ट में कल फिर सुनवाई। Returning Officer ने कबूला ballot paper पर लगाया था क्रॉस। सुप्रीम कोर्ट ने दिया बैलेट पेपर पेश करने का आदेश। आज खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी के यूपी दौरे की। राम मंदिर के बाद आज यूपी को एक और बड़ी सौगात मिली है। पीएम मोदी ने Sambhal में KalkiDhamMandir का शिलान्यास किया। कल्कि मंदिर के गर्भगृह में पीएम मोदी ने पूजा अर्चना की। इस दौरान पीएम मोदी के अलावा सीएम योगी आदित्यनाथ और आचार्य प्रमोद कृष्णम भी मौजूद रहे और देश भर के तमाम साधु संत भी मौजूद रहे। इस मौके पर पीएम मोदी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विपक्ष पर जमकर हमला बोला। पीएम ने कहा कि ऐसे कई अच्छे काम हैं जो कुछ लोग मेरे लिए ही छोड़कर चले गए हैं। आगे भी जितने अच्छे काम रह गए हैं उनका भी संतों और जनता जनार्दन के आशीर्वाद से हम पूरा करेंगे। KalkiDhamMandir का शिलान्यास करने के बाद पीएम मोदी लखनऊ पहुंचे। लखनऊ में ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी में हिस्सा लिया और यहां उन्होंने विभिन्न परियोजनाओं का शुभारंभ भी किया। पीएम मोदी आज यूपी दौरे में थे। पहले राम मंदिर का उद्घाटन किया, उसके बाद कल्कि मंदिर की आधारशिला रखी है। कैसे बढ़ रहा है उत्तर प्रदेश?
देखिए, आज तो प्रधानमंत्री मोदी और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ दोनों ही गरजे और बड़ा दुख के साथ ये कहना पड़ रहा है कि CongressParty के दिमाग में लकवा मार दिया। प्रधानमंत्री ने कटाक्ष किया कि प्रियंका वाड्रा ने मेरे लिए काम छोड़ दिया था। कल्कि धाम है क्या? हिंदू मूल्यों के मुताबिक जो दशावतार, जिसमें राम, कृष्ण, सब परशुराम, नरसिंह, तो कल्कि अवतार ये आने वाले भगवान हैं।
तो एक अवतार अयोध्या, दूसरा अवतार कृष्ण भगवान मथुरा। कालकी पीठ का इतना ही इंपॉर्टेंस है। कांग्रेस पार्टी को अगर अक्ल होता तो वो राहुल गांधी वहां पे आज शिलान्यास कर रहे होते, लेकिन होता क्या है, ऊपर वाले का भी खेल बड़ा निराला होता है। बुद्धि ही भ्रष्ट कर देते हैं वो, जिससे जो काम नहीं करवाना होता है बुद्धि ऐसा भ्रष्ट कर देते हैं ऊपर वाले कि आपको समझ में नहीं आता। प्रधानमंत्री मोदी वहां पहुंचे, आचार्य प्रमोद कृष्णम कांग्रेसी लीडर है, उनका मठ है, वही पीठाधीश्वर है। उन्होंने बताया कि बहुत दिनों से मैं लोगों को कह रहा था ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो, लेकिन भाई तो किस्मत में लिखा हुआ है। तो प्रधानमंत्री ने आज किया। वहां करने के बाद आप देखिए, मैं बार बार इस बात को कहता हूं, प्रधानमंत्री ही uses a double blade sword, दो धारी तलवार, धर्म का काम किया और फौरन विकास के कार्यक्रम में जाकर के वहां पे कई सारी योजनाएं, कई सारी चीजें, इन्वेस्टमेंट यूपी में आ रहा है। यूपी की दिशा और दशा दोनों ही प्रधानमंत्री मोदी और योगी आदित्यनाथ ने बदल के रख दी है। चुनावी माहौल है, 80 पे निशाना है कि यूपी में 80 से 80 कैसे आया जाए, उसी की तैयारी है ये।
बिल्कुल। अब बात कांग्रेस पार्टी में मची हलचल की। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस नेता Kamal Nath के BJP में जाने की अटकलों पर आज विराम लग गया। खबर है कि Kamal Nath BJP में शामिल नहीं होंगे। उन्होंने आज दिल्ली में अपने करीबी नेताओं के साथ बैठक की। बैठक के बाद सज्जन कुमार वर्मा ने कहा कि Kamal Nath के BJP में शामिल होने का प्रश्न काल्पनिक है, लेकिन Kamal Nath काफी नाराज बताए जा रहे हैं। केसी वेणुगोपाल, जयराम रमेश और रणदीप सुरजेवाला से कांग्रेस के कई नेता नाराज हैं। डीके शिवकुमार भी Kamal Nath के साथ खड़े हैं और खबर है कि Kamal Nath कांग्रेस पार्टी को तोड़ सकते हैं और जल्द अपनी पार्टी का ऐलान भी कर सकते हैं। इतनी ज्यादा हलचल तेज है, क्या कदम उठाने जा रहे हैं Kamal Nath?
देखिए, कांग्रेस पार्टी अंदर से अपने विरोधाभास, ये राहुल गांधी जिस तरह से नॉन कांग्रेस स्टाइल से कांग्रेस पार्टी को चलाने की कोशिश कर रहे थे और जिस तरह की बदतमीजियां वो करते हैं, तो पुराने लोग नाराज हैं। कई सारे लोग भारतीय जनता पार्टी में आ गए, लेकिन भीड़ भी इतना ज्यादा है और 25-25, 30-30 बड़े-बड़े नेताओं को भारतीय जनता पार्टी अपने में ले लेगी तो फिर BJP क्या करेगी? BJP में भी सुगबुगाहट शुरू हो गई। एक तो नीतीश कुमार को साथ मिलाकर के नया बवाल पाल लिया बिहार के अंदर, तो ये लग रहा है अमित शाह का प्लान भी है कि अभी कांग्रेस को तोड़ दो, कांग्रेस को डीमोरलाइज कर दो, चुनाव के बाद फिर धीरे धीरे करके सबको एडजस्ट किया जाएगा। तो ये आप कान इधर से पकड़े, कान उधर से पकड़े, Kamal Nath वही गेम खेल रहे हैं। सिंपल सी बात है, CongressParty के अंदर राहुल गांधी के क्रियाकलापों, राहुल गांधी के वर्क कल्चर और राहुल गांधी के जितने तमाम चट्टे बट्टे जो प्रधानी का चुनाव नहीं जीत सकते, उसके खिलाफ ये विद्रोह की आवाज है।
जी, अब बात अरविंद केजरीवाल की, जो बार बार ईडी समन को इग्नोर कर रहे हैं। आज अरविंद केजरीवाल को ईडी के सामने पेश होना था। ईडी ने केजरीवाल को छठा समन जारी कर आज पेशी के लिए बुलाया था, पर आज एक बार फिर हर बार की तरह केजरीवाल ईडी के सामने पेश नहीं हुए। आम आदमी पार्टी की ओर से समन को फिर से गैरकानूनी बताया गया। आपने कहा कि ईडी के समन की वैधता का मामला अब कोर्ट में है, तो ईडी को कोर्ट के फैसले का इंतजार करना चाहिए। खबर यह भी है कि ईडी जल्द ही केजरीवाल को सातवां समन भेज सकती है और केजरीवाल के इस रवैये पर बड़े एक्शन की तैयारी भी की जा रही है। कोर्ट ने ईडी की याचिका पर आईपीसी की धारा 174 के तहत संज्ञान लिया। ये धारा कानूनी आदेश का पालन न करने से संबंधित है। कोर्ट ने माना है कि केजरीवाल पर मुकदमा चलाया जा सकता है। क्यों आज पेश नहीं हुए और अगर पेश नहीं होते हैं तो ईडी क्या करेगी?
देखिए, बहुत जरूरत से ज्यादा होशियार बनना खतरे से खाली नहीं होता है। When you are dealing with law enforcement agencies and court, आप थोड़ा सा दिमाग को ठंडक लेकर के चलें। समन्स जो ईडी ने आपको भेजे वो लीगल है या इलीगल है, ये तय करने वाले आप नहीं, ये कोर्ट तय करेगा। आपने कैसे मान लिया कि भाई इलीगल है? किसने कह दिया, किसने सर्टिफिकेट दे दिया? तो ज्यादा चालाकी के चक्कर में अब है क्या, ईडी सातवां समन भेज रही है। क्यों भेज रही है? बात बहुत ही क्लियर है कि ईडी केजरीवाल ने तीन चार बार वो जो समन्स का जो निरादर किया, उसकी अवहेलना की, नहीं पहुंचे, उसको लेकर के गई कोर्ट के अंदर ये कहने के लिए जानबूझ के नहीं आ रहा ये आदमी, ये पीएमएलए कानून 50 के तहत भेजे गए नोटिस को रिस्पॉन्ड नहीं कर रहा है। तो कानून क्या कहता है? कानून कहता है कि 62 के तहत इसके ऊपर कार्रवाई करो। और 62 क्या कहता है? 62 कहता है कि 174 के तहत इसको जेल भेजो। तो ये केस तो अलग है। आप गए नहीं, क्यों नहीं गए? क्योंकि आपको मालूम है गए तो गए तिहाड़, इसलिए ये फड़फड़ा रहा है। ऐसा नहीं कि उसे ज्ञान नहीं है, वो जरूरत से ज्यादा ज्ञानी है और इसीलिए वो एक नैरेटिव क्रिएट कर रहा है लोगों के दिमाग में कि देखिए इलीगल तरीके से हमको भेजा गया, कोई घोटाला नहीं हुआ। अरे भाई घोटाला नहीं हुआ तो सुप्रीम कोर्ट तक तुम्हारे चट्टे बट्टों को किसी को बेल क्यों नहीं मिल रहा?
लेकिन है राजनीतिज्ञ ये, तो वो नैरेटिव क्रिएट करना चाह रहा है कि कोई केस नहीं, कोई कुछ नहीं, कुछ ये नहीं, कुछ वो नहीं, और मुझे इलीगल तरीके से जो है जेल में डाला गया, मैं शहीद भगत सिंह, that's it. होगा वही जो होना है। घोटाला हुआ है तो सारे आरोपी जेल जाएंगे,
जी, अगली खबर में बात पश्चिम बंगाल के Sandeshkhali case पर। Sandeshkhali में हुई हिंसा मामले में सुप्रीम कोर्ट ने हस्तक्षेप करने से आज इनकार कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं से इस मामले में हाई कोर्ट का रुख करने को कहा है। सुप्रीम कोर्ट ने एसआईटी जांच वाली याचिका खारिज करते हुए कहा कि आप ये मांग हाई कोर्ट से करें, यह मांग क्यों कर रहे हैं। कोलकाता हाई कोर्ट ने इस मामले में संज्ञान लिया है, तो ऐसे में ये कोर्ट मामले में दखल देते हुए सुनवाई क्यों करेगा। साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि अगर आवश्यकता पड़ेगी तो हाई कोर्ट विशेष पीठ का गठन करेगा। सुनवाई के दौरान Sandeshkhali हिंसा की तुलना मणिपुर से करने पर जज साहब ने नाराजगी भी जताई है। इतना मामला गंभीर है Sandeshkhali को लेकर, पर सुप्रीम कोर्ट क्यों एक्शन में नजर नहीं आ रहा है?
क्योंकि न्याय की देवी अंधी होती है, तो सुप्रीम कोर्ट भी अंधा हो गया। मणिपुर में तो एक भीड़ थी, यहां सिस्टम है, प्राण सूख गए, कपकपी लग गई जज साहबों की। मैं तो तीन दिन से कह रहा हूं कि Sandeshkhali के ऊपर बहस ही नहीं करना चाहिए। कोई कुछ नहीं करेगा, कोई कुछ नहीं करेगा, ये सब मूक दर्शक बने रहेंगे। ये जजेस भी पॉलिटिकली करेक्ट होना चाहते हैं। भाई वहां तो एक महिला का वीडियो आया था, यहां तो महिलाएं सामने आकर के गुहार लगा रही हैं। सु मोटो लेना चाहिए था। छोटे मोटे केसेस में तो आप तुरंत आ जाते हो सामने। विक्टिम मुसलमान महिला होती, अभी नाचना शुरू कर दे हो तो सारे सुप्रीम कोर्ट के जज कि हाय तौबा हाय तौबा, देश में कानून का राज खत्म हो गया, अभी ये करो अभी वो करो। पिछली बार भी हुआ था, पिछली बार के आधार पर ही मैंने कहा कि जब इलेक्शन रिजल्ट आने के बाद वहां हिंदू महिलाओं के साथ सरेआम रेप हो रहा था, लोगों के घरों को जलाया जा रहा था, तब भी सुप्रीम कोर्ट मूक दर्शक और दो बंगाली जजेस ने तो बंगाल के खिलाफ जो वो वो, वो कहा कि भाई हम मैं मैं इसको नहीं सुनूंगा। क्यों क्यों नहीं सुनोगे? What is your stake? तो ये तमाशा चलता है न्याय के नाम पे। लोग मरते हैं, मरने दो, हिंदू महिलाएं हैं, आदिवासी हैं, कौन क्या करेगा?
या आतंकवादियों के लिए रात में खुलेगा, या आतंकवादियों के लिए रात में खड़े हो जाएंगे खुलने के लिए कि तुम्हारी सुनवाई होगी। वहां दहशत में लोग जी रहे हैं। इस तरह के फैसले से ही लोगों का सिस्टम पर से भरोसा उठता है।
तो सुप्रीम कोर्ट ने Sandeshkhali मामले में दखल देने से इनकार कर दिया। तो वहीं आज सुप्रीम कोर्ट में चंडीगढ़ मेयर चुनाव को लेकर भी सुनवाई हुई। सुप्रीम कोर्ट में आज पेश हुए रिटर्निंग ऑफिसर अनिल मसीह से बेंच ने पूछा कि क्या उन्होंने बैलेट पेपर पर क्रॉस मार्क किया था या नहीं। इस बात को रिटर्निंग ऑफिसर रहे अनिल मसीह ने कबूल किया कि उन्होंने ऐसा किया था, क्योंकि आम आदमी पार्टी के मेयर प्रत्याशी ने आकर बैलेट पेपर लेकर फाड़ा और भाग गए थे। इस पर बेंच ने पूछा लेकिन ऑफ क्रॉस क्यों लगाया, तो अनिल मसीह ने कहा कि वो पेपर पर निशान देने की कोशिश कर रहे थे। लंबी चली सुनवाई, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने बैलेट पेपर पेश करने का आदेश दिया है और कल फिर इस पूरे मामले में सुनवाई भी होनी है। कल तो सुनवाई होगी, लेकिन आज क्या-क्या हुआ?
देखिए, आज तो खेल हो गया केजरीवाल के खिलाफ। भाई कल सुनवाई कर दी गई कि फिर से चुनाव होगा, ठीक है, चुनाव फिर से होगा। और तीन आम आदमी पार्टी के पार्षद जो है केजरीवाल को गाली दे करके वो भारतीय जनता पार्टी में आ गए। अब क्या करोगे, अब क्या किया जाए? फिर से चुनाव होगा, अब तो बहुमत आ गया इसके पास, भारतीय जनता पार्टी के पास अब बहुमत है। अब केजरीवाल क्या करेगा? आपने ये सारा चीज जो बाकी चीजें जो वीडियो किया, ये किया, वो किया, जहां तक मेरी जानकारी जो अपना वो डिफेंस दे रहे हैं अनिल मसीह, अगर उन्होंने कोई गड़बड़ की है पनिशमेंट मिलना चाहिए, जेल भेजो ऐसे अधिकारियों को। लेकिन उनका डिफेंस ये है कि जिन बैलेट्स को हमने रिजेक्ट किया उस पर हमने कोई दाग, दाग या कोई मार्क हमने नहीं लगाया है। वो अपना पर्पस अलग बता रहे हैं, कल उसके ऊपर सुनवाई होगी। जज साहब देखेंगे भाई कौन कौन से बैलेट पेपर में क्या हुआ है, नहीं हुआ है। आम आदमी पार्टी वाले बैलेट लेकर के भागने की कोशिश कर रहे थे, शायद वो इस तरह की कहानी बनाने की कोशिश में लगे हुए थे कि हम हार जाएंगे तो फिर क्या करेंगे, क्योंकि उनको तो भरोसा नहीं था भाई कांग्रेस पार्टी के ऊपर कि कांग्रेस वाले भी उनको वोट करेंगे। तो अब दो चीजें होंगी, अगर अनिल मसीह जो रिटर्निंग ऑफिसर है वो दोषी पाए गए तो उसको सस्पेंड किया जाएगा और फिर से चुनाव होगा। चुनाव होने के बाद नतीजा वही होगा जो पिछली बार था। तो सब मिलाकर के बात वहीं पे आ गई। भाई किस्मत को आप बदल नहीं सकते।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरें और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए CAPITAL TV में। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और CAPITAL TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।